नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। गाइस काफ़ी अच्छा मौसम हो रहा है, सुहाना मौसम हो रहा है और बारह बजने आए हैं, बारह बजने में पंद्रह मिनट बाकी है फ़िलहाल। और देखिए, और आज का व्लॉग रहने वाला है हमारे खेतों का। मैं जाऊंगा आज खेत पे देखने के लिए फसल को, मतलब उगने लग गई या नहीं। वैसे उगने तो लग गई, लेकिन कितनी बड़ी बड़ी हो गई है। और आपको गाँव की जो खेतों की जो हरियाली है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस व्लॉग के माध्यम से। कितना खूबसूरत आपको व्यू वहाँ से देखने को मिलेगा हमारे खेत से, बहुत ही शानदार व्यू आपको देखने को मिलेगा। तो बने रहिए हमारे साथ, तो नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपको थोड़ा बैक कैमरे से दिखाता हूँ पीछे का व्यू। कि गाइज़ फ़िलहाल मैं खड़ा हूँ हमारे घर पे और ये सामने हमारे दो पौधे लगा रखे हैं, इनका नाम क्या है अगर आप नाम जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। और ये देखिए कितना शानदार व्यू हो रहा है। और ये हमारी माता रानी के दर्शन कर लीजिए आप एक बार और यहाँ से अच्छे से, और खूबसूरत व्यू यहाँ से देखने को मिल रहा होगा आपको। फ़िलहाल ये तो क्या व्यू है, आपको खेत पे जाके दिखाऊंगा कितना शानदार व्यू होता है हमारे गाँव का और खेतों का, खूबसूरत हरियाली। तो बने रहिए हमारे साथ। गाइस मैं जा रहा हूँ खेत पे, तब तक आप बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों मैं आ चुका हूँ खेत पे फाइनली। थोड़ा आपको दिखाता हूँ, पीछे आपको दिख रहा होगा बॉडी, बेर की बॉडी। तो काफ़ी दिन हो गए वैसे बोर मैंने खाए नहीं, यानी कि बेर। तो फ़िलहाल मैं थोड़ा खा लेता हूँ, तो बताता हूँ मैं आपको कितने मीठे होते हैं। फिर बाद में आपको थोड़ा खेत पे लेके चलता हूँ और पीछे का आपको व्यू दिखाऊंगा, आगे का पीछे का दोनों तरफ का दिखाऊंगा। तो बने रहिए हमारे साथ ऐसे ही। और क्या खूबसूरत माहौल गांव का, ये हमारे खेतों की मिट्टी कितनी सुगंधित और खुशबूदार होती है, काफ़ी अच्छा लगता है। खुशबू आ रही है मिट्टी की, यहाँ पे भी खड़ा हूँ फिर भी। तो गाइज़ मैं आपको बताता हूँ बोर काफ़ी दिनों बाद आया मैं तो। ये देखिए रेड रेड आपको दिख रहे होंगे, लाल एकदम, इसको हम बोलते हैं लाल बूंद हो गए, ठीक है, समझ रहे ना। और ये देखिए लाल बूंद, तो इसको मैं खाने वाला हूँ, काफ़ी टेस्टी होते हैं। हम्म, मज़ा आ गया, काफ़ी दिनों बाद खाया तो। ये देखिए रेड रेड आपको दिख रहे होंगे। गाइस बोर खाने का मज़ा आ गया, काफ़ी दिनों बाद वापस खाए आज तो, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगे। थोड़ा आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ मैं। देखिए चने कितने खूबसूरत उग रहे हैं, वाह मज़ा आ गया। देखिए इस खेत में रेलना किया गया है, रेलना आप समझते होंगे राजस्थानी भाषा में या मारवाड़ी लैंग्वेज लैंग्वेज में जो सिंचाई करते हैं ना खेत के अंदर, उसको हम रेलना बोलते हैं इस टाइम। और मैं आपको थोड़ा और दिखाता हूँ यहाँ पे हमारे जो बोर के हैं, ये देखिए कितने खूबसूरत रहे, वाह मज़ा आ गया, काफ़ी खूबसूरत हो गए। ये देखिए ये जाल खींची हुई है चारों तरफ हमने, क्योंकि गाय भैंस काफ़ी ज़्यादा इधर आते रहते हैं तो उजाड़ कर देते हैं, इसलिए जाली लगाई रखी लगा रखी है काफ़ी अच्छी वाली। ये देखिए जो कितना अच्छा व्यू यहाँ से देखने को मिल रहा होगा आपको, शानदार व्यू यहाँ से आपको दिख रहा होगा।
मज़ा आ जाता है ऐसा व्यू देख के। ये देखिए आप खेतों की हरियाली कितनी खूबसूरत है। गाइस मैंने यहाँ से थोड़ी फ़ोटो वगैरह भी क्लिक की है और आप देखिए पीछे कितना शानदार व्यू आपको देखने को मिल रहा होगा। काफ़ी अच्छा लगता है अगर अगर आप कभी खेतों में आए तो ये अनुभव आप आपने कभी नहीं लिया तो ये अनुभव लेके देखें, क्योंकि ये वाला जो अनुभव है हम तो वैसे हर साल लेते आ रहे हैं। आप लेना चाहते हैं तो आइए गाँव में, किसी भी गाँव में चले जाइए और वहाँ से आराम से गाँव का अनुभव लीजिए। काफ़ी अच्छा लगता है, गाँव का माहौल बहुत ही अच्छा होता है और गाँव वाले जो लोग होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा प्यार और प्यार देते हैं आप सभी को और मेहनती काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पे आके। फ़िलहाल मैं तो गाँव का हूँ और किसान का, किसान पिता का एक बेटा हूँ, तो काफ़ी अच्छा लगता है मुझे। मुझे खुशी है कि मैं, मेरे पापा किसान हैं और हम भी किसान ही हैं फ़िलहाल। और ये जो किसानों का जो खून है ना हमारे रगों रगों में दौड़ता है। भारत के जो किसान लोग हैं वो भारत की शान है, एक शान, समझ रहे हो ना, शान। इसी वजह से ये देश चल पा रहा है किसानों की वजह से, समझ पा रहे हो ना आप, क्योंकि काफ़ी मेहनत करते हैं किसान भाई लोग और बहुत मेहनत से फसल को बोते हैं और उगाते हैं और काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो अच्छा लगता है। और शानदार व्यू आपको दिख रहा होगा। ये अनुभव आप अगर लेना चाहते हैं तो आइए हमारे साथ, हमसे कांटेक्ट कीजिए Instagram पे मैसेज करके, हम आपको मिलाएंगे, हमारे खेतों का आपको दर्शन करवाएंगे। तो Instagram पे आप मैसेज करके कुछ भी पूछ सकते हैं। ये अबाउट में जाके वहाँ पे लिंक दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन में भी Instagram का लिंक डाल रखा है। Instagram, Twitter पे कहीं पे भी आप सवाल पूछ सकते हैं। ये आपको दिख रहा होगा, इसको बोलते हैं हम दोहरा, दोहरा बोलते हैं इसको, क्योंकि कुएँ से पानी इसी के द्वारा हमारे खेत में पहुँचाया जाता है, इसके द्वारा आता है। ये इस तरफ तो पक्की, ये पक्का धोरा बना रखा है सीमेंट से, सीमेंटेड ये है। ये देखिए इस खेत में जाता है तो यहाँ से खोलना पड़ता है, आगे जाता है तो इसको बंद करना पड़ता है, समझ रहे हैं ना आप। यहाँ पे ये छोटी सी, इसको हम बोलते हैं मारवाड़ी में खेड़ी बना रखी है, ठीक है, ये बना रखी है क्योंकि यहाँ पे अगर कोई गाय भैंस भी आए तो यहाँ पानी पी सकते हैं, पी सके आराम से वो, क्योंकि पानी इसी से होके आगे की तरफ गुजरता है। तो ये अच्छा लगता है गाँव में ऐसा, मतलब धर्म करते रहते हैं लोग, आप भी कीजिए। छोटा सा मटकी का एक होता ना पानी का, उसको भर के आप बाहर अपने घर के सामने भी रख सकते हैं ताकि पक्षी वगैरह पानी पी सके यहाँ से। ये देखिए ये बने बो रखे हैं और इस नाली द्वारा पानी को खेत में पहुँचाया जाता है। और ये देखिए इस खेत में भी बने बो रखे और यहाँ पे इसको बने को हटाया नहीं और इसी के अंदर देखिए मेथी को बोके और रेत को इधर उधर कर दिया गया। तो देखिए कितनी खूबसूरत मेथी उगने लग गई है। और ये मेरे अंकल का खेत है, आगे और दिखाऊंगा मैं आपको हमारा खेत भी। जैसा कि सामने आप देख पा रहे हैं ये नीम का पेड़ है, काफ़ी बड़ा हो चुका है अभी। तो फ़िलहाल ये जो नीम का पेड़ है ये मेरे हाथ से BOYA BOYA गया है। ये मेरा अंकल का लड़का और मैंने दोनों ने साथ में मिलकर इसको बोया था। उस टाइम हम खेत की रखवाली करने दिन में आते रहते थे, दिन भर यहीं पे रहते थे। तो यहाँ पे आए थे तब उस टाइम ये कुएँ पे हमने इसको बोया था और फ़िलहाल देखिए कितना बड़ा ये पेड़ बन चुका है। काफ़ी अच्छा लगता है, यहाँ पे छाँव भी रहती है। तो यहाँ पे हम दिन में धूप के अंदर कहीं बैठने के लिए जगह नहीं है, तो मैंने सोचा इसको नीम का पेड़ बोलते हैं, और ताकि हम यहाँ पे बैठ कर आराम से खाना भी खा सकें और दिन में आराम से रेस्ट भी कर सकें। और इसके नीचे जो रेस्ट करने का जो मज़ा, वो आनंद है ना, वो बहुत ही सुहाना होता है। काफ़ी मज़ा आता है हमको और क्या ही बताइए आपको, बहुत आनंद में हो जाता है दिल दिल गार्डन-गार्डन हो जाता है। ये जो मज़ा है ना, अगर आप लेना चाहते हैं तो आइए हमारे साथ और यहाँ का जो अनुभव है एक दिन हमारे साथ शेयर करके जाइए। देखिए मैं आ चुका हूँ हमारे कुएँ पे। ये जो आपको सामने दिख रहा है ना, इसको मारवाड़ी भाषा में हम बोले तो मारवाड़ी हमारी लैंग्वेज में खेड़ी गोटा बोलते हैं हम। तो आप क्या बोलते हैं इनको कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं जल्दी से। और ये है हमारा इंजन, इसी को चला के इस पाइप के द्वारा पानी आता है। और ये हमारा कुआं, देखिए आप कितना गहरा है। वैसे ज़्यादा गहरा तो है लेकिन पानी ऊपर ये भरा हुआ है, इसमें अभी पानी टूटने का नाम नहीं लेता, पानी भी नहीं टूटता इसमें अभी फ़िलहाल। दिन भर रात चौबीस घंटे चलाओ इसको, पानी टूटता नहीं अभी। और ये देखिए ये हमारा खेत, इसमें मेथी बो रखी है हमने। वो उस साइड आपको ज़्यादा हरा हरा दिख रहा है, हरा भरा, वो भी हमारा ही है, हमारा अंकल का खेत है। तो देखिए कितना हरा भरा आपको दिख रहा होगा। दस दिन में देखना कितने बड़े बड़े ये जो आपको दिख रहा है ना, ये आपको ऊपर जो मिट्टी दिख रही है ना सूखी सूखी, ये मिट्टी आपको नज़र नहीं आएगी, एकदम डूब जाएगी। और काफ़ी अच्छी ये मेथी हमारे खेत में उग रही है। तो मैं इसी को देखने के लिए आया, तो मैंने सोचा फ़िलहाल देखिए गाइस मैं कहाँ पे खड़ा हूँ, हमारे खेत के अंदर। तो हमारे खेत में देखिए मेथी उगने लग गई है और बहुत ही खूबसूरत उग रही है, बहुत ही शानदार तरीके से। जैसा कि मैंने सोचा भी नहीं था कि इतनी अच्छी उगेगी, लेकिन मज़ा आ गया। और देखना दस दिन में ये जो पीछे आपको जो मिट्टी दिख रही है ना ऊपर, ये आपको मारवाड़ी भाषा में बोले तो कैलोरी जो दिख रही है ना सूखा सूखा, वो आपको नज़र नहीं आने वाले दस दिन के अंदर। एकदम खेत पूरा हरा भरा हो जाएगा, डूब जाएंगे ये सब। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ के, बहुत ही मज़ा। इस खेत की मिट्टी काफ़ी खूबसूरत होती है, सुगंधित होती है, क्योंकि मिट्टी भी सुगंधित होती है। ऐसी बात नहीं है कि हर चीज़ खाने लायक जो चीज़ है वही सुगंधित होती है, ये भी बहुत ज़्यादा सुगंधित होती है। इसकी जो खुशबू, जो महक होती है ना, बहुत प्यारी होती है। तो नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना है। और जो लाल वाला जो बटन है उस पर पत्थर फेंको या कुछ भी फेंको, लेकिन क्लिक हो जाना चाहिए, ताकि जो जो वीडियो हम अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आपके पास इस वीडियो का। तो गाइस फ़िलहाल हम वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। और मैं सोच रहा हूँ अब थोड़ा कुछ अच्छा वाला और व्लॉग लेके आऊँ, बहुत ही शानदार। मैं बाहर जाने का सोच रहा हूँ काफ़ी दिनों से, चार पाँच दिन से सोच रहा हूँ। तो थोड़ा यहाँ हमारे गाँव में भी थोड़ा सीज़न चल रहा है ब्याह शादी का, तो यहाँ हम थोड़ा जेमने का और काफ़ी मज़ा आता है इस इन दिनों में। ये, ये जो मज़ा है हम पता नहीं कब ले पाएंगे या नहीं पाएंगे बाद में, लेकिन फ़िलहाल तो हम काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे हैं। तो सोच रहा हूँ मैं एक तो बीसलपुर बांध का, जो कि राजस्थान का सबसे बड़ा जो कंक्रीट बांध है, कंक्रीट से निर्मित, बहुत ही बड़ा, क्या ही उसका जो व्लॉग हम बनाने वाले बनाने वाले हैं। तो मैं सोच रहा हूँ काफ़ी दिनों से, तो वहाँ का एक व्लॉग लेके आऊँगा मैं बहुत जल्दी। तब तक आप हमारे साथ बने रहिए और आपका एंटरटेनमेंट ऐसे ही हम करते रहेंगे और आप सपोर्ट करते रहिए बस। Thank you.